तो गाइस क्या हाल है? मेरा नाम है श्रेयांश सिन्हा और आप देख रहे हैं Football Times एंड आज हम बात करने जा रहे हैं कि what what is next after SAFF championship. सबको पता है कि हम जीत चुके हैं सैफ चैंपियनशिप 2023 एंड अब अगला जो कैलेंडर होगा वो हमारे जूनियर लड़कों का है, अंडर 19 उन लोग का मैचेस है सैफ चैंपियनशिप का। बट यहाँ पर एक दिक्कत है क्योंकि बोला गया था कि आठ तारीख से चालू, सॉरी सात तारीख से चालू होगा मैचेस, बट अभी तक कोई वेन्यू डिसाइड नहीं हुआ है, कोई कुछ डिसाइड नहीं हुआ है। तो मेरे हिसाब से इसको पोस्टपोन किया जाएगा एंड आगे नेक्स्ट मंथ में कराया जाएगा। बट यही था कि अंडर 19 का सैफ मैचेस था, सीनियर टीम का अब कोई मैचेस नहीं रहेगा क्योंकि अब यहाँ पर अब जो हमारा मेन मैचेस होगा वो सारे के सारे मैचेस आपके किंग्स कप में होने वाला है थाईलैंड में, वो हम खेलेंगे सात तारीख से सितंबर में। तो ये होना था मैच, अब ये अगला मैच यही होगा किंग्स कप में। फिर उसके बाद अगर हम किंग किंग्स कप के बाद बात करें तो मर्डेका कप मलेशिया में हम लोग खेलेंगे अक्टूबर में। ये सब मैचेस इनकमिंग है। बट अगर हम इस महीना का बात करें तो इस महीना हमारे वुमेंस टीम का I would say दो तीन मैचेस हैं, क्योंकि अभी विंडो ओपन है, इंटरनेशनल विंडो, अभी आप मैचेस खेल के अपना रैंक बढ़ा कर सकते हैं फॉर द वुमेंस टीम. तो मेरे हिसाब से तीन चार फ्रेंडलीज तो खेलना चाहिए वुमेन को यहाँ पर, तीन एट एटलीस्ट तीन खेलना चाहिए यहाँ पर सीनियर वुमेन टीम को, इंडियन टीम को। और आईएसएल इनकमिंग है, प्री सीजन चालू होने वाला है गाइस, प्री सीजन काफ़ी सारे टीम्स के चालू होने वाले हैं, केरला, मुंबई, मोहन बगान, सब के सब चालू कर रहे हैं प्री सीजन्स। आईएसएल आ रहा है क्योंकि आईएसएल में आईएसएल का फिक्सचर्स ऐसा रहेगा कि उसी में ही दुरंत कप भी होने वाला है, तो काफ़ी बढ़िया फिक्सचर्स रहेगा, काफ़ी लंबा समय, बीस मैचेस जो होगा वो मैचेस करीब कैसे होगा, क्या फिक्सचर्स होगा, फिक्सचर्स निकलेगा तभी हम डिसाइड करेंगे कि कैसा माहौल रहेगा। और रहा बात मेन बात कि पॉट टू डिसाइड हुआ है कि नहीं, तो गाइस मैं बता दूं, लोग अभी से बोल रहे हैं कि पॉट टू डिसाइड हो चुका है, बट फॉर मी मेरा जुलाई में इम्पॉर्टेंट डेट है 20 जुलाई। 20 जुलाई में मेरे को समझ में आएगा कि हाँ ये रैंकिंग होने वाला है एंड 27 तारीख, 27 जुलाई को हमारा ड्रॉ निकलने वाला है कि हम किस किस के साथ खेलने वाले हैं मैचेस। तो भाई उससे पहले मैं कुछ प्रोक्लेम नहीं कर सकता, मैं कुछ क्लेम नहीं कर सकता कि भाई आ, हम है पॉट टू में, क्योंकि अगर हम पॉइंट्स डिफरेंस देखें इंडिया और लेबनान का, तो इंडिया और लेबनान बस एक पॉइंट का मात्र डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अगर आप देखेंगे लाइव पॉइंट्स को फीफा में, अभी अपडेट नहीं किया गया है गाइस, क्योंकि इंटर कॉन्टिनेंटल फाइनल जो हम इंडिया वर्सेस लेबनान खेले थे वो पॉइंट अभी तक उसको उसका ऐड नहीं किया गया, क्योंकि फीफा के लिए ये मैचेस इंपॉर्टेंट नहीं है। FIFA intercontinental cup, SAFF championship उनके लिए मेजर टूर्नामेंट्स नहीं है, इनके लिए ये फ्रेंडलीज ही है, हम फ्रेंडलीज के अंदर आते हैं।
तो वो फ्रेंडली टूर्नामेंट होते हैं। टूर्नामेंट भी नहीं फ्रेंडली जिसको बोलते हैं नॉर्मल तो हारने जीतने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। बट येस अगर फीफा रैंकिंग में देखा जाए तो 90 मिनट तक अगर एक टीम में मैच हो रहा है 90 मिनट से पहले अगर आप गोल मार के जीते तो इट्स अ विन आप पेनल्टी में जीत रहे हैं इट्स नॉट अ विन वो ड्रॉ ही का पॉइंट्स ऐड किया जाता है। तो मैं बता दूँ इंटर कॉन्टिनेंटल कप में हम जीते थे अगेंस्ट लेबानन तो उसमें हमको वो पॉइंट्स अभी तक ऐड नहीं किया गया है। प्लस सैफ का ग्रुप स्टेजेस का मैचेस एंड फाइनल का मैचेस ऐड नहीं किया किया गया है। तो अगर ये सबको कंसिडर किया जाए तो अगर ऐड करते तो ऑब्वियस बात we are in a safer place but अगर नहीं किया गया है और लेबानन कुछ मैचेस अरेंज कर लेते हैं अपने से हायर रैंक टीम से या फिर अपने से एक दो रैंक ऊपर टीम्स के साथ तो मे बी पॉसिबल हम पॉट थ्री में शिफ्ट हो सकते हैं। लोग बोल रहे हैं pot two is confirmed but let's see for me twenty eight July को सब डिसाइड होगा कि हमारा कौन सा पॉट है, क्योंकि वहाँ पर रैंकिंग्स अपडेट किए जाएँगे बीस जुलाई को एंड ड्रॉ निकलेगा for the FIFA World Cup. बाकी तो मैं यही कहूँगा कि आ, मेरे हिसाब से इंडिया और जो कुवैत का मैच हुआ उसमें बोला जा रहा था कि अगर कुवैत से हम हारते हैं तो हमारे को माइनस थ्री पॉइंट्स का डिफरेंस मिलेगा, क्योंकि कुवैत एक हमसे बहुत नीचे टीम है, रैंक उनका बहुत ज़्यादा ही ज़्यादा है, मतलब बढ़ा हुआ उनका रैंक काफ़ी ज़्यादा है। वो उनके लिए वो वो हमारे लिए उनके लिए मैं हमारी जैसी टीम एक सुपीरियर टीम है, हम अगर जीतते तो कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, बट अगर वो टाई भी कर रहे हैं तो उनको पॉइंट्स मिलेगा। तो कुवैत मेरे हिसाब से यहाँ पर जो भी पॉइंट्स होगा बीस जुलाई को डिसाइड होगा लाइव पॉइंट्स। फाइनल में बोला गया था कि माइनस थ्री पॉइंट अगर होता है तो हारते हैं तो, बट हम जीत गए हैं, बट वो हम नाइन्टी प्लस के बाद पेनल्टीज में जीते, तो it's a still a tie, तो इतना कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। बट if add किया जाता है पॉइंट्स तो हम सेफर पॉट पे हैं, हम पॉट टू पे कंफर्म है। बट लेट्स सी, बीस जुलाई को तो सब डिसाइड हो जाएगा। मैं बीस जुलाई का वेट करूंगा, जल्दी आने वाला है भाई। बाकी तो अभी आईएसएल का प्री सीजन चालू होना है, बहुत सारे ट्रांसफ़र हो रखे हैं, काफ़ी बढ़िया ट्रांसफर्स हो रखे हैं, उसके भी एक वीडियो कवर कर रहा हूँ, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। बाकी अगर हम बात करें तो अभी फीफा ई नेशंस होने वाला है, जहाँ पर इंडिया टीम खेलने वाली है, जो प्ले स्टेशन वाला मैचेस होते हैं वो भी बहुत बड़ा चीज़ है, क्योंकि playing in a world world level, FIFA का लेवल पे हमारे लड़के खेलने वाले रिप्रेजेंट कर रहे हैं इंडिया को, तो देखते हैं वहाँ पर क्या बनता है। बाकी उनको बेस्ट ऑफ लक रहेगा हमारे तरफ से। बाकी लेट्स सी, ये था आज का वीडियो भाई। आपके हिसाब से क्या लगता है आईएसएल का जो शेड्यूलिंग है वो किस प्रकार होना चाहिए कि वो फिट बैठे, क्योंकि अगला एएफसी भी होगा अगले साल, है कि नहीं? तो एएफसी से पहले अगर हमको कुछ फ्रेंडलीज मिल जाए with senior team, sorry senior team बोल रहा हूँ, सुपीरियर टीम, हमसे सुपीरियर टीम रैंकिंग वाइज या गेम प्ले वाइज, तो क्योंकि हम बार बार लेबानन, कुवैत, ओमान, यूएई ये लोग साथ खेल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट कुछ अगर टीम्स, क्या पता हम चाइना के साथ खेल ले या जापान के साथ खेल ले, जस्ट एक मैं, मेरा कहना है क्योंकि बार बार आप पाकिस्तान के साथ खेलेंगे, लेबानन के साथ खेलेंगे, मेरे हिसाब से अब खेल लिए ठीक है, अब अब बढ़ना चाहिए आगे, अपने से सुपीरियर टीम पे हमको फोकस करना चाहिए ताकि जितना बेटर रहेगा, हम जितने स्ट्रॉन्ग टीम के साथ खेलेंगे हमारा उतना बेटर चांसेस रहेगा फॉर द ग्रोथ, ऑब्वियस सा बात है। एंड uh, बाकी तो यार मैं बस 20 जुलाई का वेट करूँगा, 20 जुलाई के बाद ही डिसाइड करेंगे कि क्या होता है क्या नहीं। बाकी देखते हैं क्या है क्या नहीं, मिलते हैं अगले वीडियो पे।